चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज मैं बताऊंगा 4.1, 4.1 से मतलब नहीं है, ठीक है, कोई भी द्विघात समीकरण हो, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, कोई भी द्विघात समीकरण हो, इसको मैं इतना बेहतर तरीका से मैं बता दूंगा कि जीवन में कभी भी नहीं भूलिएगा और कोई भी द्विघात समीकरण आ जाएगा आपसे मिस नहीं होगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन है, ध्यान दीजिए, जांच कीजिए कि क्या निम्न द्विघात समीकरण है या नहीं, ठीक है। तो पहला है x plus one का होल स्क्वायर बराबर टू एक्स माइनस थ्री। तो इसको करके बताऊंगा, ठीक है, बेहतर तरीका से बताऊंगा। और आपको मैं इतना ज़रूर बता देता हूं, आपको कोई भी क्वेश्चन की ज़रूरत होगी तो आप हमें कमेंट कीजिएगा, मैं आपका सहायता ज़रूर करूंगा। बस आपसे यही रिक्वेस्ट है, इच्छा हो तो आप लाइक करके सब्सक्राइब कर सकते हैं, ठीक है, अंत में या फिर भूल सकते हैं, तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि आप लाइक करके सब्सक्राइब कर सकते हैं, नहीं तो ये चैनल आपके हाथ से निकल जाएंगे, क्योंकि एजुकेशन से रिलेटेड चैनल है, ये सब चैनल को तो सब्सक्राइब करके रखना बहुत ही अनिवार्य है।
तो चलिए मैं इसको बारीकी से सोल्व करता हूं एक एक करके, ठीक है। X plus one का होल स्क्वायर बराबर टू एक्स माइनस थ्री। तो ये जो दिखाई दे रहा है, ठीक है, a plus B के होल स्क्वायर में, तो सूत्र से हमें कोई भी मतलब नहीं है, ठीक है, कुछ अलग अंदाज में मैं सोल्व करूंगा, ठीक है। कोई भी हिसाब हो आपसे बनना चाहिए, ठीक है। इस चैनल पर आपको मैं बता देते हैं, मैथ से लेकर साइंस का लगभग हर उपलब्ध होगा, हिंदी, इंग्लिश, संस्कृत से निबंध, लेखन पत्र, आवेदन पत्र से लेकर पूरी तरह से भरमार होगा। इसके अलावा भी आपको कोई भी क्वेश्चन या वीडियो की सख्त ज़रूरत होगी तो आप हमें कमेंट कीजिएगा, मैं बार बार बोल रहा हूं कि आपका सहायता ज़रूर करूंगा। तो क्वेश्चन है यही कि जांच करना है, जांच करके दिखाना है कि द्विघात समीकरण है या नहीं, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करता हूं और बनाने के लिए, और आप पूरी तरह से आकर्षित हो जाइए, ठीक है। मैं बताऊंगा और समझ में नहीं आएगा, ऐसा हो नहीं सकता, तो ध्यान दीजिए। बीच में बराबर रहेगा तो आप तीर का निशान या फिर योमाकर या लिख सकते हैं, या फिर ओ आर लिख सकते हैं, ठीक है, ओ आर भी लिख सकते हैं, ठीक है, ओ आर। तो डबल तीर के निशान दे रहे हैं, तो ध्यान देना है, सूत्र में ध्यान नहीं देना है। देखिए ये जो है होल स्क्वायर दोनों के लिए है, ये जो होल स्क्वायर टू जो है, ठीक है, एक के लिए नहीं है, घेर दिया है, यानी कि दोनों के लिए है। किसके किसके लिए है, एक्स के लिए भी है, हो गया, प्लस है बीच में तो प्लस लिख दिए, एक है ना, एक के लिए भी है होल स्क्वायर, ठीक है। अब फिर प्लस ही देना है क्योंकि प्लस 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 ही होता है, ठीक है। अब दे, दे, ध्यान देना है कि x plus वन टोटल के गो है, एक दो, तो यहाँ पर लिखेंगे दो गो, दो लिख दिए, ठीक है, एक दो, एक बार x में स्क्वायर तो एक बार एक में स्क्वायर, अब टोटल के गो है एक दो, तो दो गो लिख दिए। दो गो क्या क्या है, एगो x है एगो वन है, तो लिखेंगे एगो x और एगो वन, इसका काम हुआ समाप्त।
अब इधर करना है, बोल रहा है यहाँ पर टू लिख दिया, इसका मतलब टू को एक बार इससे गुना करेंगे, ये जो टू है दोनों से गुना होगा, एक बार इससे ब्रैकेट में है ना, जब ये टू था तो दोनों के लिए हुआ, तो ये टू है तो इसके लिए भी दोनों के लिए होगा। टू को एक्स से गुना कर दिए तो हो गया टू एक्स, टू को एक्स से गुना किए तो टू एक्स, माइनस है तो क्या लिख दिए माइनस हो गया। दो को तीन बार पढ़ेंगे, द्वितीय छः, यहाँ तक इसका काम हो गया होगा और आप बिल्कुल समझ गए हो। ये मत ध्यान दीजिए कि हमको भी यही तरह करना, कोई ज़रूरत नहीं है। आप इसको पहले भी लिख सकते हैं, इसको बाद में भी लिख सकते हैं, अपना अपना तरीका सोल्व करने का, ठीक है। एक्स स्क्वायर है तो क्या होगा, एक्स से स्क्वायर होगा। एक का स्क्वायर क्या होता है, एक का स्क्वायर यानी कि एक का बार है दो बार, एक गुना एक क्या हो जाएगा एक, प्लस दो को एक से गुना करेंगे तो टू एक्स, यानी टू को एक्स से गुना करेंगे तो टू एक्स, अगर टू को एम से गुना करेंगे तो टू एम, टू को वाई से गुना करेंगे तो टू वाई, तो टू को एक्स से गुना करेंगे तो क्या हो गया टू एक्स। अब टू एक्स को एक बार पढ़ेंगे यानी पाँच का पाँच एक बार पढ़ेंगे तो पाँच होगा, तो टू एक्स को एक बार पढ़ेंगे तो क्या हो जाएगा टू एक्स ही होगा। यहीं पे समझना है, बराबर है बराबर। अब पहले से है टू एक्स माइनस सिक्स, ये चीज हो गया, ठीक है। एक चीज ध्यान देना है कि ये जो देख रहे हैं प्लस में है, बराबर है इधर, ठीक है, <clears throat> ये प्लस में है, बराबर के इधर आएंगे तो हो जाएगा माइनस, एगो प्लस और एगो माइनस क्या हो जाता है कटता है। कब एक ही चीज रहेगा और एगो माइनस रहेगा तो कट जाएगा, क्योंकि मान के चलिए, ध्यान दीजिए, मान के चलिए एक्स जो है यहाँ पर ध्यान दीजिए, यहाँ पर मान लीजिए एक्स है एगो माइनस में और एगो एक्स हो जाएगा प्लस में, तो क्या हो जाएगा एगो माइनस एगो प्लस कट जाएगा, क्योंकि किसी के बेटे ने एक्स यानी एक्स रुपया मतलब क्या किया, घाटा किया और फिर एक्स रुपया इसको नाफा कर दिया, फायदा, तो कुछ बचेगा। मान के चलिए आपके पास दस रुपया है, एक आदमी घाटा कर दिया एगो बेटा, और एगो बेटा मान के चलिए इसको फायदा कर दिया, एगो बेटा घाटा कर दिया यानी गिरा दिया और एगो बेटा कमा के लाया, कुछ बचेगा, जीरोवे रहेगा, कभी भी प्रोग्रेस नहीं कीजिएगा। एक बेटा पचास रुपया कमाता है तो एक बेटा पचास रुपया माइनस कर देता है यानी घटा देता है, कुछ बचेगा नहीं। इसी प्रकार ये प्लस में है, बराबर के इधर लाएंगे तो माइनस में हो जाएगा, तो एगो प्लस एगो माइनस कट जाता है, तो हम उतना क्यों करने जाएंगे, बराबर के इधरे कटा देना है, ठीक है, एगो प्लस माइनस। अब आपको लगता होगा कि एक ही चीज कभी नहीं कटता है, यहाँ भी कुछ नहीं है तो प्लस होगा, नहीं भाई, बराबर के इधर लाएंगे तो एगो प्लस एगो माइनस कट जाता है। तो ध्यान दीजिए, एक्स स्क्वायर है तो एक्स स्क्वायर प्लस है प्लस वन, ये माइनस में है, बराबर के इधर आएगा तो क्या हो गया प्लस छः, कुछ तो नहीं है, एगो था तो ये भी कट गया और एगो माइनस छः बचबो किया तो इसको इधर ला दिए तो कुछ नहीं बचा, यानी कि क्या बच गया जीरो, यानी कि हो जाएगा एक्स स्क्वायर एक और छः क्या होगा सात बराबर जीरो। याद रखिएगा कि किसी के ऊपर में स्क्वायर रहेगा, शुरू में स्क्वायर, अगर शुरू में तीन रहेगा तो द्विघात समीकरण नहीं होगा। द्विघात मतलब ऊपर में दो रहना चाहिए, ठीक है, उसके बाद कोई भी अंक मिलना चाहिए, वो द्विघात समीकरण होगा। तो लिख सकते हैं द्विघात समीकरण का सूत्र होता है A x square plus B x plus C बराबर जीरो के रूप में है। यदि ढंग से बनाना चाहते हैं तो ये लिखिएगा, या फिर शुरू में आप लिख सकते हैं माना कि द्विघात बहुपद बराबर A x square B x plus C बराबर जीरो, तो A x A x square plus B x plus C बराबर जीरो के रूप में है, ठीक है, रूप में है, तो क्या हो जाएगा, अतः द्विघात समीकरण है। क्या हो जाएगा, अतः द्विघात समीकरण, अतः द्विघात समीकरण है, हो गया। तो कोई भी क्वेश्चन की जरूरत स्क्वायर आना चाहिए, अगर शुरू में तीन और यहाँ पर स्क्वायर रहता तो वो द्विघात समीकरण नहीं होता, ठीक है। दो से ऊपर नहीं होना चाहिए और दो से कम नहीं होना चाहिए, नहीं तो द्विघात समीकरण नहीं होगा। दो रहना ही चाहिए, किसी भी थ्री ऊपर में मान के चलिए थ्री भी रहेगा, एक्स स्क्वायर रहेगा तो वो द्विघात समीकरण होगा, ठीक है, शुरू में, लेकिन स्क्वायर रहना चाहिए, ऊपर में ये वाला टू रहेगा तो ठीक है, नहीं तो द्विघात समीकरण किसी भी हर हाल में नहीं होगा। अगला क्वेश्चन है, ध्यान दीजिए, x square minus two x बराबर minus two three minus x, ठीक है, x square minus two x बराबर minus two three a three minus x, ये द्विघात समीकरण है या नहीं, इसको जांच करना है और देखना है कि कैसे बनता है और इसका सोल्व क्या होता है। तो ध्यान दीजिए, x square minus two x बराबर minus two three minus x, तो इधर तो सोल्व किया हुआ है, गुना भी नहीं कर सकते हैं ना, फिर ब्रैकेट में कुछ है जो इसको सोल्व करेंगे, ये तो सोल्व किया हुआ है। तो आप देखिए, अगर पूरा नियम के अनुसार से बनाना चाहते हैं तो आप लिख सकते हैं पहले माना कि, ठीक है, आराम से लिखिएगा, माना कि द्विघात बहुपद बराबर A x square plus B x plus C बराबर जीरो। तो यहाँ पर लिख दिए हैं माना कि A x square plus B x plus C बराबर जीरो, तो लिखना है, ध्यान दीजिए, एक्स स्क्वायर है तो लिख दिए एक्स स्क्वायर, ठीक है, जो चीज़ है माइनस है, माइनस टू एक्स है तो टू एक्स बराबर है बराबर माइनस प्लस क्या हो गया, माइनस टू को थ्री से गुना करेंगे तो तीन दुना के छः, माइनस माइनस क्या हो गया plus six, oh sorry minus minus क्या हो गया प्लस, दो को एक्स से गुना करेंगे तो हो जाएगा टू एक्स, ठीक है, यहाँ पर हो गया। तो बात है वही, इसी को सजाना है, एक्स स्क्वायर है तो यहाँ पर लिख दे x square minus two x, ये माइनस में बराबर के इधर आया तो क्या हो जाएगा प्लस, या फिर एक्स एक्स स्क्वायर है ना, और देखिए एक्स वाला कहीं पर है, यहाँ पर है, सजा देते हैं पहले, प्लस में है तो बराबर के इधर आएगा तो क्या हो गया माइनस, यानी टू एक्स। अगर ये भी रहता प्लस में तो ये दोनों क्या हो जाता, ये प्लस प्लस वाला बराबर के इधर है कट जाता, अगर ये माइनस में है ये भी माइनस में रहता तो ये दोनों क्या होता कट जाता। क्यों कट जाता, क्योंकि इधर आने से एगो प्लस एगो माइनस हो जाता। अब जैसे लाइए देखिए यहाँ पर ये प्लस था, बराबर के इधर लाए तो माइनस, दोनों तो माइनस है, ठीक है, ये भी बेटा माइनस किया हुआ है और इसका ये भी बेटा माइनस ये वाला है, ठीक है, तो यानी कि दोनों माइनस माइनस जुट जाएगा, यानी देखते हैं कितना रुपया घाटा होता है इसके, ये भी माइनस किया ये भी माइनस किया, ठीक है, ये माइनस में है बराबर के इधर आएगा तो हो गया प्लस सिक्स बराबर जीरो।
क्यों हुआ जीरो, ये था तो इधर ला दिए और ये भी माइनस छह था तो बराबर के इधर ला दिए, कुछ नहीं बचा तो जीरो, ठीक है। स्क्वायर है तो एक्स स्क्वायर, ये भी माइनस क्या हुआ है और ये भी माइनस क्या हुआ है, यानी टू एक्स ये भी माइनस किया हुआ है, ये भी टू एक्स माइनस किया हुआ है, यानी दो एक्स दो एक्स का एक्स हो गया, चार गो एक्स हो गया, दोनों क्या वाला है माइनस वाला यानी घाटा वाला, तो माइनस हो गया, ठीक है। अब इसके अलावा यहाँ पर हो गया प्लस सिक्स बराबर जीरो, तो स्क्वायर आया ना, तो आप लिख सकते हैं, ध्यान दीजिए, a a x square plus b x plus c बराबर जीरो के रूप में है, जीरो के रूप में है, लिख दिए यहाँ पर जीरो के रूप में है। तो क्यों लिखे, ये सब माइनस में ध्यान नहीं देना है कि माइनस वाला है द्विघात समीकरण होगा कि नहीं होगा, इधर ध्यान नहीं देना है, बस स्क्वायर आ गया द्विघात समीकरण हो गया। तो आप लिख सकते हैं अतः या द्विघात समीकरण, बिल्कुल लिख देना एकदम निश्चिंत होके, ठीक है, क्योंकि मैं बता रहा हूं, ध्यान दीजिए, या द्विघात समीकरण है। तो अगला क्वेश्चन है, ध्यान दीजिए, x minus two x plus one बराबर x minus one x plus three, ठीक है। इसको चेक करना है द्विघात समीकरण है क्या नहीं। आप क्या करेंगे, ब्रैकेट में तो कुछ नहीं, ज्यादा टेंशन नहीं लेना है, ऐसा हिसाब रहेगा तो क्या करना है ध्यान दीजिए, एकदम सीरियली बाय सीरियली, घबराना नहीं है। एगो x लिखे, ये वाला एगो x लिखे तो इधर के दोनों ठो लिख देना है, ठीक है, ब्रैकेट में x plus one हो गया, ठीक है। फिर इधर माइनस टू लिखेंगे, माइनस टू, तो इधर के दोनों लिख देंगे x plus one हो गया। अब हो गया, इसका काम हो गया। अब बराबर है तो बराबर, एगो x लिखेंगे, एगो फिर x लिखेंगे ये ठो, तो इधर वाला दोनों ठो x plus three. अब एगो क्या लिखेंगे, माइनस वन लिखेंगे, माइनस वन लिखेंगे, सेम प्रोसेस, तो इधर वाला फिर दोनों ठो लिख दिए x plus three, ठीक है। यहाँ पर आप समझ गए होंगे। अब गुना कर देना है, x को x से गुना करेंगे हो गया x square हो गया। अब प्लस है तो प्लस, x को एक बार पढ़ेंगे, मान के चलिए पांच का पांच एक बार पढ़ेंगे, पांच ना होगा, तो x को एक बार पढ़ेंगे हो गया x, minus है तो क्या लिख दिए माइनस, टू को x से गुना किए क्या हुआ टू एक्स, दो को एक बार पढ़ेंगे तो माइनस प्लस क्या हो गया माइनस टू, दो का दो एक बार पढ़ेंगे तो दुए ना होगा, बराबर है बराबर, x को x से गुना करेंगे क्या हो गया एक्स स्क्वायर, x को थ्री से गुना करेंगे हो गया थ्री एक्स, यहाँ तक समझ गए हैं, माइनस है तो लिख दिया माइनस, एक को एक्स बार पढ़ेंगे तो हुआ एक्स, अब माइनस प्लस क्या हो गया माइनस, एक को तीन बार पढ़ेंगे तो हो गया तीन, ठीक है, बड़ा है लेकिन हल्का है। तो चलिए देखते हैं आगे क्या होता है, ठीक है। स्क्वायर वाला पहले एक तरफ ला देते हैं, ठीक है, ध्यान दीजिए, यहाँ पर है स्क्वायर वाला तो एक्स स्क्वायर ला दिए, और कहीं पर है खोज लेते हैं, है यहाँ पर है, यानी कि ये जो है बराबर के इधर है, तो बराबर के इधर आएगा तो कुछ नहीं है, तो समझिए प्लस है, प्लस है, और बराबर के इधर आने से उल्टा हो जाता है माइनस, अगर यहाँ पर माइनस रहता तो बराबर के इधर आने से प्लस हो जाता है, याद रखें। और कहीं पर है एक्स स्क्वायर वाला नहीं है, ये दोनों का काम हो गया। अब देखते हैं एक्स वाला कहाँ पर है, ठीक है, यहाँ पर है एक्स है,
प्लस एक्स, यहाँ भी है एक्स वाला, यहाँ पर दो गो एक्स है, यहाँ पर लिख दिया है टू एक्स, यहाँ पर लिख दिया है टू एक्स, और कहीं पर है इसका भी काम हो गया, इसको भी लिख दिए, यहाँ भी है, ये प्लस में है बराबर के इधर आया माइनस थ्री एक्स, ये माइनस में है बराबर के इधर आया प्लस एक्स। अब क्या बच गया, ये तो पहले से है माइनस टू, ठीक है, ये बराबर के इधर आएगा तो माइनस है तो इधर आएगा तो प्लस थ्री बराबर जीरो हो गया, ठीक है, यहाँ तक हो गया। अब क्या करना है ध्यान दीजिए, एगो प्लस एगो माइनस, ये दोनों क्या हुआ कट गया, और अगर बराबर के इधरे कटा देते तो कट जाता, ये भी प्लस में ये भी प्लस में, दोनों कट जाता, बराबर के उधर रहता, बराबर के इधर लाए तो एगो प्लस एगो माइनस कट गया, ठीक है। ये भी है, ध्यान दीजिए, ये भी है प्लस में, ठीक है, ये भी है प्लस में, ये भी है प्लस में, ठीक है, टोटल कितना हो गया, यानी कि एक्स, ठीक है, ध्यान दीजिए यहाँ पर एक्स एक्स का गो हो गया एक्स, दो गो एक्स, ध्यान दीजिएगा पहले प्लस वाला को जोड़ देते हैं, एक्स एक्स का गो एक्स हुआ, दो गो एक्स, माइनस वाला के गो है, दो गो एक्स यहाँ माइनस में है, तीन गो एक्स यहाँ है, तो लिख देंगे, चलिए यहाँ पर लिख दिए माइनस, इसको रहने दीजिए, लिख सकते हैं minus two x minus three x, ये दोनों को लिख दिए एक्स और एक्स क्या हुआ टोटल का गो एक्स, एगो एक्स यहाँ है एगो एक्स यहाँ है, तो यहाँ पर लिख दिए दो गो एक्स, और पहले से है माइनस टू एक्स तो minus two x, minus three है तो माइनस थ्री लिख दिए। अब क्या है बताइए, तीन दो क्या हो गया पाँच, तीन दो क्या हो गया पाँच, तो यानी कि माइनस प्लस क्या होता है माइनस, माइनस में क्या किया जाता है गुना तो नहीं किया जाएगा, घटाया जाएगा। तीन में दो गया क्या हुआ एक, एक जो बचेगा किससे बचा, इससे बचा, यानी तीन में जो दो गया एक बचा, एक तो इससे ना बचा, तो ये क्या है प्लस में, तो प्लस एक लिख दिए, ठीक है, थोड़ा सा ध्यान देना है, एगो प्लस एगो माइनस, ये दोनों भी क्या हो जाएगा कट जाएगा, एक ही चीज रहेगा और एगो प्लस एगो माइनस कट जाता है। इससे साफ जाहिर है कि हो जाएगा क्या बच गया minus three x plus one, यही ना हुआ minus three x plus one बराबर क्या हुआ जीरो। क्या स्क्वायर है नहीं है, तो लिखना है अतः द्विघात समीकरण नहीं है। अब बोलेगा क्यों, क्योंकि a x square plus b x plus c के रूप में नहीं है। आप लिख सकते हैं a x square plus b x plus c के रूप में नहीं है, अतः द्विघात समीकरण क्लियर लिख दीजिएगा, नो होमे दीर्घिकार ही नहीं है द्विघात समीकरण, ठीक है। इस तरह से कोई भी क्वेश्चन आएगा शायद बना लीजिएगा। इसके अलावा जितना भी क्वेश्चन बच गया होगा आप अपने से प्रैक्टिस कीजिएगा, अगर नहीं बनेगा तो आप हमें कमेंट कीजिएगा, मैं आपका तो सहायता जरूर करूंगा। और इच्छा हो तो आप लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।